Hi everyone, I am Apoorva. यहाँ पर मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ छब्बीस अप्रैल 2021 की रिपोर्ट जो आज आने वाला था फैसला दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं का। तो यहाँ पर जो है फैसला आ चुका है, जो निर्णय लिया गया है यहाँ पर दसवीं बारहवीं की परीक्षाओं का। इसमें बताया गया है कि माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश द्वारा आयोजित दसवीं की हाई स्कूल की बोर्ड परीक्षाएं आयोजित नहीं की जाएंगी, यानी कि इनको जो है प्रमोट कर दिया गया है दसवीं के स्टूडेंट्स को टेंथ क्लास के एमपी बोर्ड के MadhyamikShikshaMondalBuopal के द्वारा, ठीक है। और सभी विद्यार्थियों को कक्षा ग्यारहवीं में प्रवेश दिया जाएगा। और आज से पहले तक इस प्रक्रिया को जनरल प्रमोशन कहते थे, ठीक है, जनरल प्रमोशन कहते थे, परंतु इस बार इसे कोई नया नाम दिया जाएगा क्योंकि विद्यार्थियों को आंतरिक मूल्यांकन के नाम पर पास किया जाएगा, ठीक है। पहले जनरल प्रमोशन बोलते थे इसे, लेकिन इस बार कुछ और नाम दिया जाएगा और सरकार द्वारा इसको जो है आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर बच्चों को पास किया जाएगा टेंथ क्लास में, ठीक है। और इसके साथ ही ट्वेल्थ क्लास का भी फैसला आया हुआ है, तो ये निर्णय जो है सरकार ने लिया है। एमपी बोर्ड के दसवीं को जनरल प्रमोशन और बारहवीं का फैसला भी सुरक्षित है। तो यहाँ पर बारहवीं के रिजल्ट भी मैं बता रही हूँ उन्होंने क्या बताया है। तो अप्रैल छब्बीस दो हज़ार इक्कीस यानी आज का ये भोपाल समाचार का जो है रिपोर्ट है। यहाँ पर आगे अगर हम बात करें तो इसमें जैसा कि बताया गया है कि भोपाल समाचार डॉट कॉम ने चौदह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को बता दिया था कि एमपी बोर्ड में दसवीं को जनरल प्रमोशन मिलेगा, क्योंकि सीबीएसई, ठीक है, सेंट्रल बोर्ड जो सीबीएसई एग्ज़ाम था तो सेंट्रल बोर्ड ने भी जो टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं उनको जनरल प्रमोशन पहले ही दे दिया था, इसलिए मध्य प्रदेश सरकार भी जनरल प्रमोशन देना पड़ा, ठीक है। और सरकार आप देख रहे हैं इस बार जो कोरोना के केसेस हैं वो पिछली बार 2020 के जो कोरोना केसेस थे उससे कहीं ज़्यादा इस बार बढ़ रहे हैं, तो इसलिए जो है इस बार और ज़्यादा बेकाबू है कोरोना, तो इसको कंट्रोल में लाने के लिए जो है जनरल प्रमोशन को टेंथ क्लास में दिया गया है, ताकि जो है कोई भी अपने घरों से ना निकले, सभी घर पर सुरक्षित रहें, ठीक है। वहीं सब कुछ होने वाला है। और स्कूल शिक्षा मंत्री श्री इंदर सिंह परमार का बयान आया है कि श्री परमार ने मीडिया के सामने वही लाइन दोहराई है जो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से कही थी कि परीक्षाएं करवाकर बच्चों की जान खतरे में नहीं डाल सकते हैं। अब बात करेंगे ट्वेल्थ क्लास की, तो एमपी बोर्ड ट्वेल्थ की परीक्षाओं का फैसला भी सुरक्षित है और क्योंकि बारहवीं की हायर सेकेंडरी के बाद कॉलेज एडमिशन एवं कैरियर के सभी विकल्प ओपन होते हैं, इसलिए परीक्षा का आयोजन होना अनिवार्य है। और शिक्षा विभाग के सूत्रों का कहना है कि आज की मीटिंग यानी कि 26 अप्रैल की जो मीटिंग है, इस बात का फैसला हुआ है कि परीक्षा ऑफलाइन होगी अथवा ऑनलाइन, ठीक है। तो ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों मोड में से किसी भी मोड से हो सकती है, वो तय करेगा कोरोना की स्थिति क्या रहती है जून दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। जून में जो भी स्थिति होगी उसी के आधार पर ये परीक्षाओं का फैसला होगा। तो इसका जो निर्णय है, ठीक है, ऑफलाइन या ऑनलाइन एग्जाम का, जबकि परिस्थितियां बता रही हैं कि सरकार फिलहाल कोई फैसला नहीं ले सकती, ठीक है। तो दोनों मोड में से किसी भी मोड से हो सकती है ट्वेल्थ के एग्ज़ाम, लेकिन ट्वेल्थ के एग्ज़ाम आपके होंगे तो आप लोग जो है अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखें। और टेंथ का जो था उसका रिजल्ट यही हो गया है कि टेंथ वालों को पास कर दिया गया है, ठीक है। तो नवीन शिक्षा सत्र को समय पर शुरू करने के लिए जून में परीक्षा होना अति अनिवार्य है, परंतु कोरोना वायरस से लड़ने के लिए जिस तरह की तैयारियां सरकार कर रही है उसके हिसाब से जून के अंत तक संक्रमण के पाँच प्रतिशत से नीचे आने की संभावना नहीं है। और यदि संक्रमण की स्थिति में सरकार ने परीक्षा कराई तो पेरेंट्स सरकार को फेल कर देंगे, ठीक है। इसीलिए जो है सरकार फैसला, ये इसका फैसला मई लास्ट तक आपको बताया जाएगा कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन होंगे ट्वेल्थ के या ऑफलाइन होंगे। तो ट्वेल्थ वालों को अभी पढ़ाई कंटिन्यू रखनी होगी, और जबकि जो टेंथ क्लास में थे एमपी बोर्ड में वो लोग जो है अपने इलेवेंथ का सिलेबस जो है स्टार्ट कर सकते हैं, अपनी स्ट्रीम चूज़ कर सकते हैं। तो यही निर्णय है टेंथ के लिए, तो काफ़ी ठीक रहा ये स्थिति, बस ट्वेल्थ वालों को जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। तो thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.